Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, एक बिग न्यूज़ है, बड़ी अपडेट है डीआरडीओ की तरफ से। DRDO MTS की फिर से वैकेंसीज आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है 1817 पोस्ट पर 2019 में रिक्रूटमेंट आउट की गई थी नवंबर के मंथ में। फिर वो वैकेंसी चली, कोविड के कारण काफ़ी सारा रिस्ट्रिक्शंस आया उसमें, और फाइनली उस वैकेंसीज को क्या कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया है 2022 की एक नोटिफिकेशन जारी करके। इसके बाद है गाइस, इसके बाद जो सौ सौ रुपये लग के लिया गया था, इसके काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे गए कि सर इसका क्या होगा क्या होगा। तो डीआरडीओ पहले से तैयारी करके बैठी थी कि रिटर्न फिर से वैकेंसीज निकालेगी इसके रिगार्डिंग। तो फाइनली गाइस इस पर हमें ऑफिशियल आपकी वैकेंसीज आने वाली है, 3000 से भी ज़्यादा पोस्ट होगी। सो एक बड़ी रिक्रूटमेंट है, इसी को लेकर डीआरडीओ ने वो वैकेंसीज को कैंसिल किया गया था। हालांकि अब जो भी मैं बताने वाला हूं सारे कैंडिडेट्स बड़ी ही ध्यान से सुन, और एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है। DRDO MTS भी एक टक्कर वाली जॉब है यार। इसमें बताऊंगा प्रीवियस सिलेबस के बारे में भी, क्योंकि होपफुली 2019 में वैकेंसीज आई थी, तो फिर से मैं सिलेबस की जानकारी दूंगा कि इसमें सिलेबस क्या होता है, क्या क्वालिफिकेशंस होती है, एज लिमिट इसमें क्या होता है, और सिलेक्शन प्रोसेस की क्राइटेरिया टोटली क्या होती है। सो प्लीज़ जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर आपका ड्रीम है डीआरडीओ में जॉब करना है, फिर एमटीएस का पहले फॉर्म भरे थे या फिर फिर से फॉर्म भरने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। काफ़ी सारा आपको यहाँ पर एमटीएस के बारे में जो कि नहीं पता चला, धीरे धीरे पता चल रहा है क्यों बंद हुआ, वैकेंसी क्यों कैंसिल हुआ, ये कब तक वैकेंसी आ सकती है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं गाइस। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं सो प्लीज़ do subscribe, और इतनी बड़ी न्यूज़ दे रहे हैं तो वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कर देना यार। So guys first of all official notifications, ये चीज़ आपको पता होगी, नोटिस जो आउट की गई थी 2019 एमटीएस की, मैं दिखाऊंगा एडवर्टाइजमेंट भी, जिसको लेकर यहाँ पर क्या गया था, सत्ताईस इक्कीस से सत्ताईस दिसंबर 2019 में वैकेंसीज आई थी। इसको स्टैंड बाय कैंसिल किया गया था। स्टैंड बाय कैंसिल, ये वैकेंसी टोटली कैंसिल हुई थी। ये जो नई रिक्रूटमेंट को लेकर प्रोसेस अभी जारी की गई। ओके गाइस, और जितनी बड़ी ये न्यूज़ मैं बता रहा हूँ, काफ़ी सारे विद रिसोर्सेस लगाए हैं, क्योंकि इसकी खबर बहुत दिन पहले थी कि DRDO MTS वैकेंसी निकालेगी। सो, काफ़ी सारे रिसोर्सेस हैं, उसके द्वारा यहाँ पर जो अपडेट आई है वो चीज़ मैं ला रहा हूँ, और बहुत ही बड़ी ऑथेंटिक न्यूज़ है ये वैकेंसी, और वो भी बहुत जल्द देखने को मिल सकती है यार, कोई ज़्यादा लंबा टाइम इसमें वैकेंसीज में नहीं लगने वाला है। जैसे कि डीआरडीओ अभी पता है लगातार वैकेंसीज निकाल रही है, सेप्टेम्बर 10 की रिक्रूटमेंट निकाल चुकी है दो। सेप्टेम्बर 10 में आपका एक टेक्नीशियंस वाला निकला है, आपको पता है आईटीआई डिप्लोमास के लिए, और सेकंड ए एन ए यानी कि अलाइड एलाइड एंड आपका एडमिन्स में जो को वैकेंसीज आई है उसमें भी कंपनी बहुत ज़्यादा रिक्रूटमेंट आउट की गई है। फिर से गाइस जो तैयारी अब नेक्स्ट वैकेंसी निकल रही है वो एमटीएस की निकल रही है, वो भी तीन हज़ार से ज़्यादा पोस्टें की होगी। तो गाइस एक बहुत बड़ी बिग न्यूज़ है और गुड न्यूज़ है। तो हालांकि ये मत सभी पूछना कि सर इसकी ऑफिशियल अपडेट कहाँ है। गाइस ऑफिशियल अपडेट अभी कोई नहीं दे सकता क्योंकि एक्चुअली जितने भी पता हैं टोटली रिसोर्सेस हैं। ऑफिशियल जब भी आएगी डीआरडीओ खुद ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर देगी और ये बहुत जल्द जारी होने वाली है। आ, हो सके दिसंबर के एंड में जारी हो जाए या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में। ओके, आ, क्योंकि दिसंबर में देने की ज़्यादातर यही होती है। सत्ताईस अट्ठाईस दिसंबर ऑनलाइन फॉर्म है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल उसी तरह से इसकी फॉर्म जो है आपको निकलने वाली है। आ, हो सके दिसंबर एंड तक निकल जाए, नहीं तो जनवरी में कंप्लीटली आपकी फॉर्म यहाँ पर आने वाली है। ये तो रही गुड न्यूज़। अब बात करेंगे इसमें नो, प्रीवियस नोटिफिकेशंस के आधार पे सिलेबस वगैरह के बारे में। सो प्लीज़ तो गाइस ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो 2019-20 में एमटीएस आई थी ना, वो 1817 पोस्ट के लिए, उसके लिए वैकेंसीज के बारे में डिस्कस की गई। तो इसको लेकर मैं सिलेबस बताऊंगा, लेकिन कुछ चेंजेज इस बार DRDO MTS करेगी। चेंजेस देखो, सुनने में आ रहा है कि आपकी एज में चेंजेज हो सकती है। अब सिलेबस में डीआरडीओ चेंज अभी नहीं किए, सेप्टेम्बर टेन को भी देखो तो उस तरह की खास चेंजेज नहीं हुई है, तो एमटीएस में भी चेंज नहीं होगी। फॉर्म आप देख सकते हैं कि 2020 यानी दिसंबर में ही नोटिफिकेशन इसकी आ चुकी थी। हालांकि ये 2020 से ओपनिंग हुई थी, उस टाइम वैकेंसीज कितनी थी और यहाँ पर अप्लाई करने के लिए क्वालिफिकेशंस बड़ा मैटर करता है। तो क्वालिफिकेशंस में कंफ्यूजन भी होती है कि क्वालिफिकेशन टेंथ पास है या फिर आईटीआई। देखो यार इसमें लिखा है टेंथ पास व इक्वालमेंट, यानी कि टेंथ पास वाला अप्लाई कर सकता है या फिर इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो आईटीआई पास आउट हो वो बंदा इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है। यहाँ पर साफ साफ मेंशन है, आप देख सकते हैं टेंथ पास और आईटीआई। अब यहाँ पे कंट्रोवर्सी नहीं है कि टेंथ पास के साथ साथ आईटीआई चाहिए या फिर नहीं चाहिए। देखो न्यू रिक्रूटमेंट में क्या होगा हम भी नहीं कुछ कह सकते हैं क्योंकि जब तक ऑफिशियल नहीं है, लेकिन एमटीएस है यार टेंथ पास वाले बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। टेंथ पास वाले किसी को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, टेंथ पास यहाँ पर एलिजिबल है। अदरवाइज आईटीआई आपने कर रखी है तो बेटर अपॉर्चुनिटी मिलेगी और आईटीआई पास वाले बिल्कुल इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि दोनों के लिए अच्छी रिक्रूटमेंट है, चाहे आप डीआरडीओ में टेंथ पास के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर आईटीआई वालों के लिए। अब यहाँ पर टेंथ पास वाले कहाँ पर मार खाते हैं और आईटीआई पास वाले, देखो कोई टेंथ पास है, कोई आईटीआई किया है, एट पास करके आईटीआई किया है, ओके, तो वो बंदा बिल्कुल अप्लाई कर सकता है। भैया वो तो टेंथ पास नहीं है लेकिन आईटीआई पास आउट है तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है। तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है एट पास प्लस आईटीआई वालों के लिए। ओके, तो क्वालिफिकेशन सेम होगा, क्वालिफिकेशंस में कोई भी डिफरेंस नहीं होने वाली है। टेंथ पास और आईटीआई दोनों के लिए एलिजिबल से यहाँ पर वैकेंसीज निकलने वाली है। इसकी जो पे स्केल होती है ना, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ होती है, वो लेवल वन की, और लेवल वन की ही जॉब इस बार भी रहेगी। सेवन सीपीसी के अनुसार सेम सैलरी आपको मिलने वाली है। अब एज पे ज़्यादा इसमें होने वाला है। अब एज क्या होगा, देखो एज लिमिट जो रिक्रूटमेंट आउट की गई थी ना दो हज़ार उन्नीस में, इसमें मेंशन है 18 साल से लेकर 25 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। हालांकि अब जितनी भी रिक्रूटमेंट एजेंसी है या फिर जो यहाँ से भी रिक्रूटमेंट निकल रही है, होपफुली गाइस, क्योंकि अब एज जो है सब में एक्सटेंड करके ही निकलेगी और धीरे धीरे करके, क्योंकि सब बढ़ रही है यार। वैकेंसी एक तो कम आती है, दो से चार साल में वैकेंसीज निकलती है और एज जो है वो कभी क्राइटेरिया बदलता ही नहीं है। सिलेबस बदल जाता है लेकिन एज नहीं बदलता। भाई साहब एज भी बदलनी चाहिए, क्योंकि आजकल की डेट में पहले क्या है, आजकल चौबीस साल के एज में लोग मैच्योर नहीं होते हैं, तो यही से रिक्रूटमेंट को लेकर यहाँ पर पच्चीस साल लिख दिए। तो इसमें डीआरडीओ अच्छा आ, करने वाली है। अठारह से सत्ताईस का जो एज है वो यहाँ पर DRDO MTS में आने वाली है, तो बहुत अच्छी बात है। सत्ताईस एज लिमिट होगी तो काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। तो एज में डिफरेंस मिलेगी और वैकेंसीज में डिफरेंस, क्योंकि वैकेंसी अठारह सौ सत्रह मिली थी, इस बार तीन हज़ार से भी ज़्यादा पोस्टें आपको देखने को मिल सकती है। डायरेक्टली आप तय हैं कि सिलेक्शन अब कैसे होगा, मतलब क्या प्रोसेस होता है सिलेक्शन प्रोसेस का। अब यहाँ पर देखो सिलेक्शन प्रोसेस, यहाँ पर रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में दो टायर एग्जाम्स आपके होंगे, टायर वन और टायर टू। टायर वन जो होता है वो आपका बेसिक स्क्रीनिंग पर्पस के लिए होता है, यानी कि सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। और टायर टू होगा जो सीबीटी टू होगा वो आपका फाइनल सबमिशन होगा गाइस, जो सिलेक्शंस को लेकर लेकर जाएगा आपका। टायर वन में होता है general intelligence and reasoning, thirty five question होता है, थर्टी थर्टी फाइव मार्क्स का। उसके बाद होता है जनरल अवेयरनेस। अब जनरल अवेयरनेस में सब आ जाता है, जीके, जीएस, जितना भी रहो, international relations and current affairs, जिसमें से तीस क्वेश्चन होता है और तीस मार्क्स का भी होता है। उसके बाद quantitative aptitude and numerical ability यानी कि मैथ होता है, thirty five question thirty five marks का, यानी कि टोटल हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम्स होगा। नब्बे मिनट के टाइम आपको इसमें दी जाएगी, जो कि सीबीटी स्क्रीनिंग में होगी। उसके बाद जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे उसको फाइनल सिलेक्शन टायर टू वालों के लिए one is to ten ratio में आपको क्वालिफाई किएगा सीबीटी टू में। अब वन is to ten कितना, वन is to ten कितना होता है, यानी वैकेंसीज का आ, दस गुना, मान लो तीन हज़ार वैकेंसीज अगर निकाला जाए तो उसका तीस गुना यानी कि दस गुना यानी कि तीस हज़ार कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड करेगी सी बी टी टू के लिए। अब सी बी टी टू में जो भी फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर होगी उसकी सिलेबस देख लो, उसमें जनरल साइंस होता है चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स का होगा, जनरल मैथ होगा ये भी चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स का होगा, और जनरल इंग्लिश होगा जो कि बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स का। एमटीएस लेवल का इंग्लिश होता है, कॉम्प्रिहेंशन ये सब साइनोनिम से यह पूछा जाएगा। मैथ अच्छा होता है और इसमें साइंस बहुत अच्छा होता है DRDO MTS वालों का। तो अब अप्रॉक्सीमेटली अगर इसकी देखो तो इसमें भी हंड्रेड क्वेश्चन रहने वाले हैं, हंड्रेड मार्क्स का होगा और नाइन्टी मिनट का टाइम आपको इसमें दी जाएगी और यही मैटर करता है आपका सिलेक्शंस को।
गाइस तो ये चीज़ मैंने सिलेबस बता दी, एग्जाम पैटर्न सब कुछ बता ही दिया है इसमें। और जब भी इसकी फॉर्म आएगी, सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी होती है जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट का, फीमेल कैंडिडेट का या फिर एस टी एस सी वालों का कोई भी एप्लीकेशन फ़ी लगता नहीं है। अब वेट करना कि वैकेंसी आती कब तक है। होपफुली DRDO MTS syllabus के बारे में और जानकारी अगर चाहिए तो कमेंट करना। हालांकि जब भी आएगी नोटिफिकेशन तो आपको काफ़ी सारे और जानकारी मिलेगी, रिसोर्सेज जितनी बढ़ेगी। फिलहाल इतनी है कि बम्पर वैकेंसीज आ रही है, सो प्लीज़ आप तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि डीआरडीओ अब लेट नहीं करेगी एग्जामिनेशन को कंडक्ट करने में। आपको पता है सितंबर टाइम की कितनी जल्दी हो गई है। ओके गाइस, तो बस यही अपडेट देनी थी। कैसी लगी जरूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।